दोस्तों दिल्ली में आम आदमी पाची की प्रचन जीत हुई है और इसी प्रचन जीत को देखते हुए गुजरात में बड़े खेलोने की संभावना जताई जा रही और यही बड़ा खेल जो है गुजरात की धरती से निकल कर सामने आ रहा हाला कि जो वीडियो आप देख रह है या मैं आपको वीडियो दिखा रही हूं यह वीडियो पूरी तरीके से कॉंग्रेस की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि इवियम में धांदली करनी शुरू कर दी गई है इस वीडियो की मैं पुस्टी नहीं करती हूं कॉंग्रेस की तरफ से दोस्तों यह वीडियो गया और बताया जा रहा है कि EVM का खेल जो है गुजुरात में शुरू कर दिया गया है एवियम धांदली का मामला जो है गुजुरात से निकल कर सामने आ रहा है एक-एक वीजियो आपको दिखा रहे हूं दोस्तों की कैसे जो है EVM से भरी पेटी जो है वो लोगों के हाथ में नजर आ रही है और शर्वन प्रमार नाम के जो यूजर है जो कॉंग्रेस सेवा दल मीडिया प्रभारी खुद को लिख रहे हैं अपनी पेज पर उन्हों ने ये वीडियो ट्विट करते वे जानकारी दिया है कि गोधी मीडिया तलवे चाट रही है चुनाव आयोग गांधा बना हुआ है और इवियम जेब में है बन गई सरकार गुजरात में क्योंकि एवियम जो है बड़े गारी में पकड़ी हुई नजर आ रही है इस वीडियो क्या कॉजिंग अगर बात की जाए दोस्तों तो इवियम का पेटी जो है यहाँ पर किसी ट्रक में नजर आ रहा है जिसको ले जाने की कोशिश की जा रही है जिसको कॉंग्रेस की तरफ से कॉंग्रेस की कारिकरताओं की तरफ से पकड़ लिया गया है और बताया जा रहा है कि कैसे जो है इवियम धांदली जो है वो शुरू हो गई है अभी आठ तारीख में थोड़ा वक्त है दोस्तों थो ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर लोग वाइरल कर रहे हैं। तो जनता के उस फैसले को पल्टा हुआ माना जाएगा क्योंकि जनता ने जिसे चुना है उस इवियम को धानली और शक के घेरे में रखा जा रहा है। पूर्ण रूप से खत्म हो चुका था। काफी लंबे समय से प्रिचार प्रिसार हो रहा था और प्रिचार प्रिसार के बाद पाश तारीक को आखरी चरण का जो मतदान था वो हुआ। और आखरी चरण के बाद जो रिजल्ट है वो यानि कि कल आने वाले हैं आठ तारीक को आने वाले हैं लेकिन उससे पहले ईवियम में लेकर तमाम तरीके की बड़ी बड़ी खबरे सामने आ रही हैं। बड़े बड़े गंभीर आरोप इलजाम लगाये जा रहे हैं कि एवियम के को लेकर जो है गुजरात में कुछ बड़ा अनहोनी होने वाला है। वहाँ से खिसके नहीं। राकेश्वर लिखते हैं कि गुजरात में मोधी सरकार का करो या मरो वाली नीती के तहट सारे हतकंडे अपनाए गए। चुनाव आयोग मीडिया को साथ लेकर इवियम में भी खेला किया। बड़ी बात ये नहीं है क्योंकि गुजरात में परिवतन की लहर थी तो एक्जिट पोल में बीजेपी पिछले सारे रिकॉर्ड कैसे तोड़ रही है। ये सवाल उठा रहे हैं कि जब जमीनी अस्तर पर बीजेपी का हाल पस्त है तो फिर एक्जिट पोल में मीडिया कैसे बता सकती है कि बीजेपी प्रचन बहुमत के साथ जीत रही है। 2017 के आकड़ों से भी जादा इस बार सीट लेकर आएगी। तो ये सवाल इनकी तरफ से उठाया गया है। जी हा दोस्तों क्योंकि गुजरात में जो जमीनी हकीकत थी वो यही थी कि बीजेपी के खलाफ लोगों का घुसा जो है वो फूर्तावा नजर आया आपने तमाम वीडियो देखें जो ग्राउंड की हमने आपको दिखाई कि कैसे जो बीजेपी के खलाफ का भी रैली देखा कि कैसे खाली कुर्सियों का जो जमावड़ा है वो बड़े-बड़े बीजेपी के नेताओं के इसमें लोगों का ना जुटना ये भी अपने आप में बड़ा सवाल था। आगे एजाज एहमद रुजबी लिखते है कि गुजरात चुनाब में पूरे कुजरात में इवियम खराब होने की कई मामले सामने आएं जमालपूर, विष्णगर, बयाड, बढ़गाओ, खेडा और आनंद में कई भूतों से शिकारत भी प्राप्त हुई है अब आगे जो है वो सब कुछ भगवान भरोसे है कि इवियम में धांदली होती है या नहीं होती है या कैसे चोर दर्वासे से सब कुछ खेला हो सकता है इसकी जानकारी अभी किसी के पास फिलहाल नहीं है विष्णू जैश्वाल लिखते है कि एग्जिट पोल को दिखा कर भाजपा आज से परसो तक इवियम की हेरा फेरी करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी MCD का दिखा कर आप खुश कर दिया और हिमाचल प्रदेश में दिखा कर कॉंग्रेस को खुश कर दिया और जिससे गुजरात में आप कॉंग्रेस खुशी से इवियम की रखवाली करना भूल जाए और BJP अपना हेरा फेरी कर ले यहाँ पर लोगों को जनता को कारिकरताओं को आगाह कर रहे है कि BJP जो है जो चाती है वही हो रहा है कि लोगों को गुमराह करने के लिए पूरी कोशिश की जा रही है कि आप यहाँ सीर देखकर खुश हो जाए कि BJP जो है गुजरात में जीत रही है आमादमी पाटी MCD द पकड़ा जाना यह अपने आप में एक बड़े सवाल खड़े कर देते हैं कि क्या भारती जनता पाटी को हार काचर गुजरात में भी सताने लगा है जिस तरीके से दिल्ली के नतीजे सामने आए है क्या उस नतीजे को देखकर BJP कोई एस्ट्रेक और कड़ा एक्शन लेने वाली है क्योंकि दोस्तो यही वो नतीजे है तो दो हजार चौबैस में BJP की कि किस्मत का फैसला करेगी और दिल्ली की जनता ने तो BJP की किस्मत का फैसला कर दिया है कि BJP यहां से पूरी तरीके से सूपड़ा साफ हो गया है वहीं अब गुजरात और हिमाचल में बचा तो कोई और संकेतिक इशारा तो नहीं है क्या ये फेक वीडियो है, क्या ये फरजी वीडियो है ऐसे तमाम लोगों के मन में सवाल उठ रहे हैं क्योंकि कॉंग्रिस नहीं इस वीडियो को शेयर करते वे कहा है कि बीजेपी बड़ा जोल करने वाली है लोगों को लॉलिपॉप पकड़ा कर बीजेपी अंदर खाने से बड़ा कांड करने वाली है दोस्तों इस पूरे रपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या राई है हमें कॉमें सेक्षिन में जरूर बताईएगा साथ ही साथ दा निशन को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भोले क्या राई है